फायू स्टेप इन्वेस्टिंग स्ट्राटजी ये एक स्ट्राटजी आशा लोकान साथी आए जे बिगनर आए तुम्हाला सागितला है कि बिगनर लोकान साथी एक में प्लेलिस्ट बनाव ले दिस्क्रिप्शन मदे तेची लिंक आए जाचा मदे सर्व बेसिक वीडियो तुम्हाला पहला मिलतील स्टॉक मार्केट रिलेटेड सग्ड़ा इन्पोर्मेशन तुम्हाला त्या वीडियो चा सुरूपा त्या प्लेलिस्ट मदे पहला मिलना रहे त्या मुले आजुन काही तुमचे प्रश्णास तील दर माला कमेंट करा फाइव स्टेप इन्वेस्टिंग स्ट्राटेजी काई सांगते बेसिक लेबल ला जर तुम्हाला स्टॉक मार्केट मदे इन्वेस्ट कराईचा सेला ता नहीं मिलोकांचा प्रश्णास तो कि मी ज अशा प्रकारे मार्केट वाड़ता ना दिसायला पाईजिए पन एक्चुली होता का है मार्केट डाउन होता या केस मदे काई गराईचा अथा बेसिक लेबल ला एक गोश्ट लक्षात गया जर तुम्हाला इन्वेस्टिंग करना रहत तर पहिला काम कराईचा कि वाड़ यहां श्टोक डबल गाला ट्रिपल गाला मनुना पन त्याचा मदे इन्वेस्ट करतो जो औरेड़ी टॉप लेबल ला पोच लेला जतो थिते इन्वेस्ट केलया नंतर तो डाउन होतो आणि अपला लोस होतो मनुना अपले ला काई कराईचा जरे खादा श्टोक खाली ए प्रोड लेवल लाप लेला एवडम हाईती पाईची कि हाज क्वालिटी स्टॉक आहे यांचे प्रोडक्ट बेस्ट आहेद क्वालेटी कंपणी ची सिलेक्शन तुम्ही कराई था एक दा क्वालेटी कंपणी नि उडली कि तीक हाचें मदे कशा प्रकार इंवेश्ट कराई था ही में तो माला सांग तो चलार आता स्क्रीन वर अपन पाँना रहोत विप्रोड़ चार्ट आनि याचा मद उन समझना रह घाली जातो है की खाली यहूं पुन्ना वर जातो है या लेवलल ला इ타 жाल हाई श्टौक ऑपने। करना रहोत, आथा इकड़े जर तुम्ही बगितला, तर हाइर हाई याने बनोला है, आणी एकड़े प्राइज आहे 300 रुपय, 300 रुपया वोरुन जहुआ तो स्टॉक डाउन होईल, मिनिममम 10% नी, 10% नी हाँ स्टॉक जहुआ डाउन होईल, तेहुआ आपन त्याचा मदे सुरू करना रहोत, आथा 10% मंजेज जवल पास 30 रुपया अनी हाँ खाले आला पाहीजे, मंजेज 270 रुपया पेक्षा ही तो खाली आला पाहीजे, त्याच वेड़े आपन त्याचा मदे इन्वेस्ट करना, आथा एकड़े जर बगितले तर आराउंड हाथ 270 का त्याचा पाहीजे खाले आला है, 260 रुपया आला आला, आनी 260 रुपया पासुन तो उन्हा रिवर्स जाला, एक्चुली आपन हाँ 215 चुमा 255 रुपया चा बॉटम पकुरू शक्नार नहीं, 260 रुपया ला एक्जेक्ट आपने इन्वेस्ट करू शक्नार नहीं, करना अपले आला म पासुन जहुआ श्कॉप थोड़ा सा वर्स आला शुरू करेला, हंजे 20 रुपया नी तो वर गेला, आराओंड मी आन्दाजे पकड़तो है 270 रुपया चा अपन इकड़े इन्वेस्ट करतो है, किती टक्के इन्वेस्ट करतो है, 10 टक्के इन्वेस्ट करतो है, आता समझा तुम्चा कड़े टोटल कीत रुपया है, एक लाक रुपया है, आता एक लाक रुपय जहुआ तुम्चा कड़े होतील, तेहुआ पन याचा मदे इन्वेस्ट करना रहोत, पन ही एक लाक रुपय एक त्रित आपन इन्वेस्ट करना रहोत, याला पाच प्रकारी डिवाइ टक्के यह ची टोटल जर तुम्हीं केली तर शंभर टक्के होते मंजेच का है दहा टक्के मंजे टोटल दहाजार रुपए तुम्हीं एकड़े इन्वेस्ट करनार 20 टक्के मंजे 20,000 रुपए इन्वेस्ट करनार इकड़े 30 टक्के मंजे 30,000 परत 20 टक्के मंजे 20,000 आनि परत आता हाँ कुठो ये थाम्बेल है आपलेला महिंती नसता त्यामोल जवहां तो एका टिकानी रेश्ट गेल, कंसॉलिडेट होईल, थोड़ा सा वर्ज आयला सुरुवात करेल, त्यामों आपन या लेवलला बाई करना रहुत, हाँ स्टॉक खाली इतुन परत ये था से तर आपन परत वाट बगनार, परत जारा सा वन लगेज खाली था से तर वाट बगनार, जर त्यानी एक चारपाच केंडल बनावले एका रेंज मदे तर आपन येकडे बाई करनार, की सिंपल आनी बेसिक क्राइटेरिय आपन इकडे लक्षा ठेवाईचा है अता इथे जरु तुमी बगीत लतर बराच वेर हाच श्टॉक एकाच रेंज मदे कंसोलिडेट जाला है मनुन आपन तेला बाई केला 270 रुपई आला तोटल कॉंटिटी आपन बाई केला 10,000 रुपई आचा 270 रुपई प्रमाने पुन्ना हाच श्टॉक वर जाओन खाली एन्या साथी प्रयत्न करू लागला आनी जेवाच श्टॉक पाच टक्क्या पिक्षा अजुन डाउन होईल तेवाच आपन इन्वेस्ट करना लक्षाद गया पाच टक्क्या पिक्षा जासता तो श्टॉक दाउन होईला पाएजे तेवाच आपन पुडची इन्वेस्टमेंट करना आनी इकडे जर बगिला तर तर हाश्टॉक अराउंड या लेवल पास उन पुन्ना या लेवल परेंत पोचला आता ही लेवल आहे जवल पास 230 रुपया ची अपन एग्जाक्ट बॉटम आपले ला पकड़ता एत नाही महनून आपन एग्जाक्ट बॉटम पकड़नार नाही हाँ उनना रिवर्स लाला एका रेंज मदे कंसोलिडेट जाला एकड़े बगुशक्ता तुमाला प्रोपर अंदाज एल त्याचा एका रेंज मदे जवाहा श्टॉक कंसोलिडेट होतो त्याच वही आपन त्याचा मदे इन्वेस्ट करनार आहोत या एका रेंज मदे काही इन्वेस्ट करना रहा है, किती इन्वेस्ट करना रहा है, जसा आपन पाहिला होता, 20 टक्के आपन इकडे, उन्ना इन्वेस्ट करना रहोत, 20 टक्के मन्जेज, जवल पास 20,000 रुपई होता, कारण 1,00,000 रुपई आपन, as a example पकड़तो है, मग तुमचे आमाउंट 10,000 रा से उरुन थोड़ा सा वर्ज आला आनि वर्ज आताना माला दिचला मनुन मी इकडे, उन्ना बाइंग केला है, 235 रुपई ला करन एक्जाक्ट बॉटम पकड़ना अपलिया साथी पॉसिबल नस्त मनुन, आता एकड़ुन हा श्टॉक जर तुमी बगिटला, तर उन्ना इतुन वर्ज आला आनि याचे प्राइज होती 260 रुपई अपरेंदे गेला, ति इतुन हा पुन्ना खाली आला, पन हा अजुन नहीं याचे रेंच मले होता, पुन्ना श्टॉक वर्ज आला आनि इतुन हा मात्र खाली एन्याचा तैने प्रेत्न केला, या लेवल ला 220 रुपई अचे रेंज मदे जहुआ आला, तें वहां आपन इकड़े बाय करनेयाचा विचार करनार, याने लो बनवला सेल 215 रुपई अचा वगरे, ते मैटर नहीं करत, पन जहुआ हां कंसॉलिडेट जाला, आनि इतुन आपन विचार करू शक्तो 220 रुपई अला, खाली जानेयाचा प्रेत्न करू लागला आता, या केस मदे बोगु शक्ता है, इतुन डायरेक्ट हा श्टॉक याउड़े आ मुठ्या प्रमानात खाली आला, आक्चुली तुमी इते इन्वेस्ट नाही केला, तरी सुद्धा चालो शकलास ते एक 3-4 स्केंडल बनले आहे पन ठीक आहे, अटलिस्ट एक 4-5 स्केंडल बनले आना, तरा अपन दिगड़े इन्वेस्ट करना रहो, पन इकड़े आपन कंसिडर करतों कि आपला आंधर चुक लासेल कि मुँआ अपन एक 4 स्केंडल बनले आपले आला, वाटल कि हावर जाईल, कि वाट जे काही होईल त 155 रूपयाचा अपन आपले आला एक्जाक्ट बॉटम ला इन्वेस्ट कराईचा नाही, मनुन आपन एक काम करतों कि थोड़ा सा रिवर्स जाले आना तरी इकड़े इन्वेस्ट करतों, जी के रेंज मी समझुन चाल तो 155 रूपयाची, 155 रूपयाला आपन उन्ना 20 टक जवल पास दोन महिने मी वाट बगितली, पन हा श्टोक परत काही खाली आलेला नाही, मनुन मी या लेवल लाच इन्वेस्ट करतों, एका दा स्टोक खाली एतासे जर कंटिनुएसली लोवर लो बनवत जातों, पन यानी काही केला हाई एक हाई बनवला, उन्ना एक हाई ब बनवला जो याचा लो तो ब्रेक करूँ शकलेला नाही, उन्ना जवल आहा तिसरा लो याचा ब्रेक करूँ शकनार नाही, मनुन मी या लेवल ला परत बाय करें, परत बाय करने चा आपले टोटल कॉंटिडी कीती होते हाई, 20 टक्के आपन उन्ना याचा मदे मी बगिट लेतर 150 रुपयल आपन इते इन्वेस्मेंट करनार आहोत, आशा चांगले स्ट्रेटेजी पाहने साथे आनि आमाला मोटिवेट करने साथे पहला वीडियोला लाइक करा आनि कमेंट करा, असच दिमेट अकाउंट ओपन करने साथे दिस्क्रिप्शन मेदे लिंक असच दिमेट अकाउंट ओपन करू शर्ता, टेकनिकल अनलेसिस जर तुमाला माजा करून शिकाईचा सिल्थर अडवांस टेकनिकल अनलेसिस नावाचाम चा कोर्स ज्वाइन करू शर्ता, लवकरात लवकर या दिलेला नंबर वर कॉल करा, सगला सर्विसे समचा करून इकड़े आहे अपली पहिली इन्वेस्मेंट जी कि 10 टक्याची होती ही इन्वेस्मेंट आहे अपली 20 टक्याची, इकड़े आपन टोटल 30 टके इन्वेस्ट के ले, इकड़े पुन्ना 20 टके आनि या लेवल लाइक 20 टके, टोटल 100% इन्वेस्मेंट आपली कम्प्लीट ज स्टॉक मिलना रहे त्याच बरुबर या 20 टक्या मदे 235 रूपया प्रमाने 55 शेर्स मिलना रहे तीस जववा आपन टक्या एकड़े बाई केले होते त्या विली आपले आला 136 कॉंटिटी मिलना विस टक्या प्रमाने इता आपले आला 120 कॉंटिटिटी आणी इते 168 कॉंटिटी मिलना रहे कारण एकड़े प्राइज होते 180 रूपयै आणी याला मात्र प्राइज होते 150 रूपय आणि या चार्षे quantity buy करने साथे आपन invest के लिए होते 1,00,00 रूपए आता या 1,00,00 मदे आपले यह उड़ बाइंग करता आल आता समझा हा श्टॉप उन्ना 300 रूपए चे level ला आला करन आपन इकडे बहिट लो तो 300 रूपए चे level पासुन नौर्मली लोका विचार करनार की ते चापशना हाई प्राइज लाप लेला सेल कराइचा है पन एक नौर्मल मी उधारन देतों समझा मी एक 300 रूपए नेच 300 रूपए नेच 490 कौंटिटी जर मीच सेल के लिया तर याची टोटल वैल्यू बनेल 1,47,000 मंजेच ये 47,000 रूपए चा माज़ प्रोफीट असेल लक्षाद गया मितरा नो जवल पासी 4-5 महिन्या मदे अराउंड 15 टके मंजेच अन्योली जर आपन कैलकुलेट केला तर शंबर टके रिटन इकडे पाहला मेलता है पन मी आजून विचार करेना स्टॉक किती हाई गयला है याचा हाई किती मोठा सेल ये पन आपन बगना रहो जर आपन आजून एक पुड़े साह मेने होल्ड केला तर ये टोटल हाई बनोला होता 560 रूपए चा ये उड़ा मोठा लेवल लाहा श्टॉक वर गयला होता पन मी कंसिडर करतो है चला 550 रूपए ला आपन याला सेल केला करन एक्जाक टॉक सा आपन नो कुप कटी नाए जर 550 ला जरी आपन या चार्षे नववद कॉंटिटी सेल केला असता है पेशनसी आसनार कारन याउड़े दिवस तुमी ताला ओल्ड करता है प्रोपरली इन्वेस्ट करता है ओब्यसली शेर मार्केट मदे इन्वेस्टिंग करन रिस्की आसत सग्ल्या गोश्ट या है जर चांगले रिटन मिलाल यासते का या थोड़ा सा थपास करून भगा अनि जर तुम्हाला ती योग्यवाट ला तरच इन्वेस्ट करा अनि अपेक्षा है तुम्ही या वीडियो ला लाइक कराल करना मिया तुम्हाला तुम्हाला अवडली तुम्हाला अमला अप्रिशेट कराई चासे तर अजुन चांगले वीडियो पाही चासते तर लाइक करा शेर करा तुम्हाला मत मला कमेंट करून करवा अनि होट चानल सब्सक्राइब करा. धन्यवाद, stay tuned and stay positive.